नमस्कार, प्रणाम। आप देख रहे हैं fata fat news, मैं आपके साथ Sunny singh. अभी हम आदर्श ग्राम सिसमां में है। एक चीज मैं आपको बता दूं कि नवादा से मात्र चार किलोमीटर ये गांव पश्चिम पड़ता है। एक चीज मैं बता देता हूं कि इस गांव में जानते होंगे कि सबसे बड़ी बात यह है कि आदर्श ग्राम सिसमां को कौन नहीं जानता होगा। पूरे नवादा जिला में हर एक जगह हमेशा सुर्खियों में रहता है। अभी मैं उसी गांव में हूं और यहाँ पे मैं धार्मिक स्थल पे अभी उपस्थित हूँ। अभी मैं आदर्श ग्राम सिसमां का एक अद्भुत चीज, अद्भुत नज़ारा मैं अप, अपने लाइव के माध्यम से दिखाना चाहता हूं। अभी हमारे साथ ग्राम सिसमां के यहाँ पे जितने भी ग्रामीण लोग सब उपस्थित है। आप जानते होंगे कि लगातार पाँच दिन से अभी पूरे ग्राम सिसमां में एक हलचल बना हुआ है, क्योंकि यहाँ के यहाँ पे नौवीं सदी की एक माँ का प्रतिमा निकला है। एक चीज मैं बता देता हूं कि दूर दूर से यहाँ पे लोग देखने के लिए उस प्रतिमा का यहाँ उपस्थित हो रहे हैं। अभी मैं ग्राम सिसमां में हूँ और यहाँ पे पूरे ग्रामवासी उपस्थित है। और सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ पे सबसे पहले आज के दो साल, तीन साल या दो हजार साल पहले भी एक महादेव का मूर्ति यहाँ पे निकला था। अभी मैं ग्राम सिसमां में हूँ और यहाँ के ही लोग से मैं बात करता हूँ। सबसे पहले क्या नाम है आपका?
मेरा नाम सर्वेश सिंह हुआ। और सबसे पहले तो हम सनी भैया का बहुत बहुत अपने आदर्श ग्राम सिसमां में अपने ग्राम और यहाँ का जो न्यूज़ है कि यहाँ सात तारीख को सुबह छः बजे खुदाई के दौरान माता की प्रतिमा मिली थी। तो वो जब ग्रामीणों को पता चला तो उसको वहाँ से उठा के ला के यहाँ रखा गया महादेव के मंदिर में।
हाँ।
यहाँ जब वहाँ उसको रखा गया उस उसमें जब उसका प्रतिमा को जब स्नान किया गया, स्नान करवाया गया, तो माता का जो चमक दिख देखने को मिला वो अद्भुत था। ऐसा चमक तो हिंदुस्तान के कोई और मूर्ति में हम आज तक नहीं देखे हैं, कभी नहीं देखे हैं।
कभी नहीं देखे। अच्छा,
उसके बाद उसको महादेव के मंदिर में अस्थायी रूप से स्थापित कर दिया गया था।
ऐसा कि लोगों के द्वारा कहा जा रहा है कि जब महादेव के मंदिर में माँ की प्रतिमा को आप लोग जब स्थापित किए तो वहाँ पे शेष नाग निकलना शुरू हो गया था, क्या ये सच है?
जी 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 वही बता रहे थे हम आपसे। जी जी सच बात है।
हम दोनों साथ थे।
अच्छा।
जब हम हाँ
तो हम दोनों मंदिर के परिसर में पूजा अर्चना कर रहे थे।
अच्छा,
तो पूजा के दौरान जब मंदिर मूर्ति को मंदिर के अंदर रखा गया तो शेषनाग अवतरित हो गए। कहाँ से आए हम लोग को भी पता नहीं। और हम लोग को उस सर्प से थोड़ा सा भी डर भी नहीं लग रहा था। हम लोग सर्प के मौजूदगी में वहाँ पे आरती कर रहे थे।
हम लोग वहीं पूजा कर रहे थे।
पूजा कर रहे थे तो सांप भी आप लोग को कोई दिक्कत,
कुछ नहीं,
कोई कोई हानि
कोई कष्ट नहीं हुआ?
बहुत हम लोग आराम से शांति भाव से भोले बाबा की पूजा किए।
नहीं कोई हानि नहीं पहुंचा रहा था,
उसके बाद सर्प कहाँ चला गया हम लोग को भी
विलुप्त हो गया।
क्या नाम है आपका?
पता नहीं चला।
मेरा नाम सर्वेश सिंह हुआ।
सबसे बड़ी बात मैं अपने लाइव के माध्यम से बताना चाहता हूं कि इस गांव में एक मां की प्रतिमा खुदाई के दौरान निकला है और नवादा जिला के तमाम जो भी पदाधिकारी हैं जिनको भी सूचना मिला है यहां पे उपस्थित हुए हैं। लेकिन मैं इस लाइव के माध्यम से कहना चाहता हूं कि बिहार के नवादा जिला के तमाम जितने भी मीडिया लोग हैं, आप लोग यहाँ पे आइए ग्राम सिसमां में नवादा जिला से चार किलोमीटर पूर्व है ये गांव और जब भी आप यहाँ आइएगा लोगों का सहयोग हमेशा आपके साथ रहेगा। और ग्राम के कुछ स्थानीय लोग और हैं, मैं उनसे बात करूंगा। क्या नाम है भैया आपका?
मेरा नाम मुकेश सिंह है।
माँ का प्रतिमा निकला है, चारों ओर पूरा एकदम खुशी का माहौल है और इस गांव में भी पूरा खुशी का माहौल है कि जो मतलब 2000 साल पहले भोलेनाथ का एक शिवलिंग निकला था और आज 2023 में माँ का प्रतिमा निकला है, तो पूरे गांव में किस प्रकार से खुशी का माहौल है?
पूरे गांव में पूरा हर्षोल्लास है, सभी लोग खुश हैं, बड़े बुजुर्ग बच्चे सारे में एक पॉजिटिव एनर्जी आ गया है माँ के आने से और हम लोग बहुत ही खुश हैं, काफ़ी खुश हैं।
तो जब माँ के प्रतिमा यहाँ निकला है तो आप लोग उनके अंदर क्या अद्भुत देखे हैं, थोड़ा सा बताइएगा लोगों को।
एक्चुअली जितने भी हम लोग विद्वान को बुला रहे हैं, एक अफसर के भी आए थे पुरोहित, एक अषाढ़ी के आए थे, यहाँ तक कि बनारस से भी विद्वान आने वाले हैं। सारे लोग बता रहे हैं कि ऐसा अद्भुत प्रतिमा आज तक हम लोग नहीं देखे हैं, इतनी चमक इस प्रतिमा में है। और जब से माता रानी हमारे गांव से में आए हैं तब से हम लोग में एक पॉजिटिव भरा हुआ है।
और एक चीज बताइएगा, प्रतिमा निकला है तो क्या चीज का प्रतिमा? कोई कह रहा है शिवलिंग है तो माता पार्वती का प्रतिमा है, कोई कह रहा है कि देवी माँ का है, कोई कह रहा है दुर्गा जी का, क्या चीज का प्रतिमा है?
नहीं, अभी अभी नहीं नहीं अभी अभी इनका नाम जो है अभी क्लियर नहीं हुआ है। अभी हाँ, अभी इस पर मंथन हो रहा है।
अच्छा, मतलब स्पष्ट रूप से ये पता नहीं चला है अभी तक।
यहाँ तक कि मंडे को बनारस से एक आ रहे हैं विद्वान, वो भी निष्कर्ष निकालेंगे।
अच्छा, ये लाइव को पूरे Bihar Jharkhand यूपी में हर एक जगह देखते हैं, तो जो तमाम विद्वान या पंडित इस लाइव को देखेंगे, आप अपने लाइव के माध्यम से पूरे ग्रामवासियों से उनको क्या आदेश देना चाहेंगे कि आके मतलब मूर्ति देख सकते हैं, क्या कहना चाहेंगे?
मैं उनसे आदेश तो नहीं, मैं उनसे प्रार्थना करता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ कि एक बार अगर हो सके तो आप यहाँ आ जाइए, जहाँ तक होगा आपका हम सेवा में हमेशा तत्पर रहेंगे और यहाँ आकर हम लोग का सभी को सहयोग कीजिए। कि
अच्छा, एक चीज बताइएगा कि अभी मतलब आप लोग का पूरे ग्रामीणों का क्या कहना है कि माँ का प्रतिमा यहाँ निकला है तो किस रूप से उनका प्राण प्रतिष्ठा किया जाए?
सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल है कि मैं जिला प्रशासन से एक अनुरोध करना चाहूँगा कि माँ की यहाँ हमारे आदर्श ग्राम सिसमा को तीर्थ स्थल के रूप में घोषित किया जाए। और दूसरी बात है कि हमारे माननीय सांसद विधायिका जो भी हैं, सबसे अनुरोध करता हूं कि यहाँ आकर हमारे माता के मंदिर के निर्माण में जितना से ज़्यादा ज़्यादा सहयोग प्रदान करें।
अभी आप देख सकते हैं, पूरा कैमरा एक बार दिखाइएगा, पूरा कैमरा एक बार दिखाइएगा कि पूरे ग्रामीण यहाँ पे उपस्थित है। और अपने लाइव में मैं एक चीज आपको बताना चाहता हूँ कि माँ का प्रतिमा यहाँ पे निकला है। आसपास के जितने भी लोग हैं, जिनको भी पता चला है, दूर दूर से अपना काम छोड़ के ग्राम सिसमा में माँ का प्रतिमा को देखने के लिए लोग यहाँ पे उपस्थित हो रहे हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं और एक हमारे साथ गार्जियन है, मैं उनसे भी बात करता हूँ। क्या नाम है आपका?
हमारा नाम शैलेंद्र सिंह है।
अच्छा, ये बताइएगा चचा कि जो यहाँ प्रतिमा निकला है, मतलब क्या आप कहना चाहिएगा लोगों के बीच?
हम तो कहना चाहेंगे कि सब जिला के प्रशासन आ गए, दरोगा एसपी डीएम के बदले भी, लेकिन हमारा एक परिवार एनपी है, उनको पता नहीं है कि सिसमा में मूर्ति निकला है।
अच्छा, जो अब वर्तमान एमपी हैं।
वर्तमान उनको हम कहने के लिए दिल्ली जाएंगे तब वो आवेंगे।
हाँ। अच्छा, हाँ, क्या
कह रहे हैं हम अपने बड़े भाई गुंजन सिंह को भी यहाँ सादर आमंत्रित करते हैं कि वो हमारे गांव आए, उनका स्वागत किया जाएगा और वो भी माता का दर्शन करें।
सबसे बड़ी बात है कि ग्राम आदर्श ग्राम सिसमा में मां का प्रतिमा निकला है, लोगों में काफ़ी उत्साह है और उत्साह के साथ लोगों में काफ़ी जुनून है। पूरे गांव में खुशी का माहौल है। इस प्रकार से खुशी का माहौल है कि सबसे बड़ी बात है कि लोगों का कहना है कि जब से मां का प्रतिमा इस गांव में निकला है, लोगों में काफ़ी पॉजिटिव एनर्जी है, खुशी का माहौल है। और सब मतलब पूरे ग्रामीणों का कहना है कि जितने भी मीडिया हैं, प्रशासन के लोग हैं, जिला स्तरीय लोग हैं, विभागीय लोग हैं, सबका हमारे गाँव में स्वागत है। सब लोग आइए और जो माँ का प्रतिमा निकला है और आदर्श ग्राम सिसमा को तीर्थ स्थल घोषित किया जाए। फिर मैं आपसे मिल, आपका मांग है पूरे ग्रामवासी,
ये हमारा सबसे बड़ा मांग है जी, सब पूरे ग्राम।
ग्रामवासियों को मांगे, पूरे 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 ग्रामवासियों को मांगे।
पूरे ग्रामवासी है, पूरे ग्रामवासी का मांग है। फिर आपसे मिलता हूँ, बात करता हूँ कैमरामैन अभिषेक के साथ। मैं सनी कुमार, जय हिंद।
हर हर महादेव।